राधे राधे फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे लड्डू गोपाल जी की एक सिंपल डेली यूज़ के लिए ड्रेस। ये मैंने एक इसकी चोली के लिए फैब्रिक लिया है, जिसकी लंबाई है, जिसकी लंबाई मैंने तेरह इंच के करीब ली है और जिसकी चौड़ाई है पाँच इंच। ये मैंने चोली के लिए लिया है, साइड रख देते हैं इसको। ये नीचे घेर के लिए ड्रेस इस, इस कपड़ा लिया है, इसकी चौड़ाई है पाँच साढ़े पाँच इंच एंड इसकी लंबाई मैं अभी माप के बता देती हूँ। ये बिल्कुल सिंपल सोवर सा सुंदर सा कपड़ा है बनारसी लुक में। इसकी लंबाई है फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स के करीब, फोर्टी सिक्स इंच। और ये मैंने बॉर्डर ले रखा है, नीचे बिल्कुल सिंपल बॉर्डर लिया है क्योंकि कपड़ा थोड़ा सा अच्छा फैंसी सा लग रहा है, इसलिए हमें डेली यूज के लिए ड्रेस बनाने जो चुभे नहीं। अब ये जो हमने चोली नीचे के लिए कपड़ा ले रखा है घेर के लिए, उसको आधा उस साइड और आधा उस साइड करके हम ऐसे बॉर्डर लगा लेते हैं। बीच में इसके कपड़े को देके पूरे पे हम सिलाई लगा लेते हैं। इसको अच्छे से एक ही बार में लगा लेंगे, थोड़ा आधा बॉर्डर नीचे आधा बॉर्डर ऊपर और बीच में इसके फैब्रिक रख के अच्छे से इसको ये बॉर्डर चिपका लेते हैं पूरा। ये थोड़ा थोड़ा अटकेगा क्योंकि ये धागा खींचेगा एक बार बॉर्डर का। ये देखिए दोनों साइड हमारी किनारे अच्छे से आ रही है। इस बॉर्डर को थोड़ा थोड़ा ठीक करना पड़ेगा क्योंकि तब भी सुई के नीचे जाएगा बॉर्डर, तो इसके धागे खिंचाव आएंगे। ये देखिए अच्छे से अपन जमा जमा के इसको एक बार पूरा कवर कर लेते हैं। ये आराम आराम से खींचते हुए एक बार इसको बीच बीच में खींचना पड़ेगा, इसके धागे खींच रहे हैं बॉर्डर के, इसको खींच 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 के हम पूरा एक बार अच्छे से लगा लेते हैं इसका बॉर्डर। जैसे कि अब फिर से खींचना पड़ेगा एक बार, ये देखिए मैंने खींच लिया है। यूं ही करते हुए हम इसको पूरा बॉर्डर चिपका लेते हैं।
ये देखिए, ये हमारा बॉर्डर पूरा लग चुका है। अब इस, इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा रख लेते हैं ताकि जो खिंचाव में आए वो इसी में से आले एक्स्ट्रा वाले में से ही। मैंने हल्का सा डेढ़ इंच के करीब एक्स्ट्रा छोड़ दिया है बॉर्डर, ये देखिए खींचने पर जितने धागे खींचने हुए खिंच जाएँगे। अब इसको थोड़ा खींच खींच के अच्छे से ठीक कर लेते हैं। ये देखिए, अब ठीक हो गया हमारा। अब इसको जो एक्स्ट्रा लिया था ये हमने इसको अब कट कर देते हैं क्योंकि जितना धागा हमें लेना था वो हो चुका है अब कंप्लीट। अब हम चोली को भी ऐसे ही एक बार डबल करके इसको मोड़ लेते हैं। इसको सीधा साइड अंदर करेंगे और उल्टी जो साइड है इसकी वो बाहर की साइड करके इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे किनारे किनारे पर डबल करके। इसको उल्टा करके मैंने पूरी सिलाई लगा ली है। अब इसको हम पलट लेंगे। इसको हम पलट लेते हैं अब। ये देखिए मैंने पलट लिया, इसको अब थोड़ा सा जमा कर लेते हैं अच्छे से एक बार। ये देखिए इसको थोड़ा सा सेट करना पड़ेगा। सिलाई को पकड़ के जहाँ पे हमने सिलाई लगाई थी वो वाले पार्ट को पकड़ के हम इसमें थोड़ा सा खींच के एक साथ कर लेंगे तो ये जम जाएगा। अब इसके ऊपर भी हम वैसे ही बॉर्डर लगाएँगे जैसे हमने नीचे वाले घेर के लिए लगाया था, दोनों साइड, आधा साइड नीचे आधा साइड ऊपर और बीच में इस कपड़े को रख के। उसी तरह से हम इसके ऊपर भी बॉर्डर लगा लेते हैं। ये थोड़ा सा खुला रह गया नीचे से, इसको हम ऐसे ही कवर कर देंगे। ये देखो वही बॉर्डर है जो मैंने इसके ऊपर लगाया था। ये थोड़ा सा खिंचाव में इसको मैं कट कर देती हूँ। ये अब इसके वही उसी तरह से सेम उसी प्रोसेस से हम इसको सेम तरीके से लगा लेंगे, आधा नीचे आधा ऊपर। दोनों साइड को देखते हुए हमें इसके ऊपर पूरे के ऊपर सिलाई लगा लेनी है बॉर्डर के ऊपर। ये जैसे बॉर्डर आ जाएगा एक साइड में, हम दोनों साइड में बॉर्डर लगा सकते हैं, बट हम सिंपल सी बना लिए डेली यूज़ के लिए, तो दोनों साइड बॉर्डर फिर हैवी हैवी हो जाएगी। ये देखिए इसके ऊपर भी अच्छे से बॉर्डर लग चुका है। अब इसको हम बीच में से कट कर देंगे। ये चोली का कपड़ा है, ऊपर वाली चोली का, इसको अच्छे से यहाँ से बीच में से कट कर लेंगे। अब इसकी चोली बना लेंगे हम। इसको ये जैसे बॉर्डर बीच में भी ला सकते हैं और इसको अगर पलटेंगे तो ये बॉर्डर हम बाजू पर भी कर सकते हैं।
ये देखो ऐसे करेंगे तो हम बाजू पे आएगा और ऐसे करेंगे तो ये बीच में आएगा तो मैं बीच में ही लगा देती हूँ। इसको बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर रख के इसके बीच से सिलाई लगा देनी है। ये आगे से फिर हम थोड़ा खोल लेंगे थोड़ी सिलाई लगाने के बाद। इसको यहीं से हम वापस कर लेते हैं, डबल सिलाई भी हो जाएगी और ये लॉक भी हो जाएगा ऊपर से। ये देखिए, अब इसको हम मोड़ लेंगे। हम सिलाई बाहर की साइड भी लगा सकते हैं और अंदर की साइड भी। मैं अंदर की साइड ही लगा देती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगाएँगे। इसको भी यहीं से ऐसे ही मोड़ लेंगे बीच से ही। इसको भी हम ऐसे ही बीच से मोड़ लिया है मैंने ये। अब दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही करेंगे सेम। ये देखो मोड़ के और सिलाई लगा लेते हैं। इसको भी यहाँ बीच से ही मोड़ लेती हूँ मैं। ये देखिए, अब इसको हम पलट लेते हैं। ये हमारे ऊपर की चोली बनके बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, हमारी चोली बिल्कुल तैयार है। ये हमारी चोली बन चुकी है बिल्कुल। इसको हम साइड रख देते हैं। अब इसमें हम पहले प्लेट लगाएँगे। इसको प्लेट लगाने से पहले मैं साइड में से लॉक करने के लिए इसके यहाँ भी बॉर्डर चिपका देती हूँ पहले ही। जो मैंने नीचे बॉर्डर लगा रखा है, सेम वही मैं उसी तरीके से बॉर्डर लगाऊँगी। इसको ऊपर से थोड़ा लॉक करने के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा लेकर अंदर की साइड मोड़ने से लॉक हो जाएगा। ये देखिए, अब मैं दोनों साइड इसी प्रकार से लगा लेती हूँ इसको। एक साइड हमारा लग चुका है, सेम उसी तरह से हम दूसरी साइड भी इसको लगा लेते हैं। बीच में वही कपड़ा रख के सेम उसी तरह से जैसे पहले हमने लगा रखा है। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लेंगे इसको, अंदर फोल्ड कर देंगे एक्स्ट्रा लिए हुए को। ये देखिए ऐसे इसको अंदर की साइड फोल्ड कर देते हैं। अब सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर।
ये ये भी हमारा बिल्कुल तैयार है। यहाँ से मैं थोड़ा सा डबल लगा देती हूँ। नीचे से मैंने ये डबल सिलाई कर दी है। अब ये बिल्कुल तैयार है। अब हम इसकी प्लेट लगाएंगे। इसमें प्लेट, ये देखिए, पहले छोटी सी सिलाई लगा के छोड़ देंगे एक बार, फिर प्लेट लगाएंगे। प्लेट हमेशा मैं कांटे से ही लगाती हूँ। कांटे से एकदम गोल और एकदम परफेक्ट प्लेट लगती है। ये देखिए ऐसे कांटे को अंदर की साइड खींचाव करके लगाना है और कपड़े को बाहर की साइड खींचना है। उससे हमारा प्लेट एकदम इक्वल आएगी। प्लेट अगर सही होंगी तो कप, पीछे की जो प्लेट लगी है ऑटोमेटिक आगे घूम के आ जाएगी तो इसका मतलब बिल्कुल प्लेट सही है। और अगर वो पीछे डलेगी तो इसका मतलब प्लेट गलत है। ये देखो मेरी घुमाव में आ रहा है, ये घूम रहा है अपने आप पीछे से, मशीन की साइड आगे इसकी साइड आ रहा है ये। ये देखिए कांटे की सहायता से मैंने लगभग पूरी प्लेट कंप्लीट कर ली और ये हमारा बिल्कुल प्लेट आगे की तरफ अपने आप आ रही है, ये आगे ही आ गई बिल्कुल। ये देखिए मशीन की अंदर की साइड कांटे से लगानी है और बाहर की साइड कपड़े को खिंचाव करना है, तो अब ऑटोमेटिक गोलाई आ जाएगी। पूरी प्लेट नहीं बन रही तो मैं इसको हाथ से ही लगा देती हूँ। ये हमारी प्लेट्स इधर कंप्लीट हो गई है। ये हमारा घेरा आगे से खुलेगा या नहीं इसका पता चल जाएगा। हम इसको ऐसे रखेंगे, अगर ये आप अपने आप टच हो रहा है तो इसका मतलब ये परफेक्ट बनेगी। ये देखिए अपने आप घेरा आगे मिल गया है, ये गोलाई आ गई इधर से भी। ये देखो ऊपर से डालने पर ये घेरा सेम रह रहा है। अब इसको हम यहाँ से लगेंगे, चोली को हम उल्टी साइड से लेंगे और इसको ऊपर की साइड से लेंगे। अब इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे, एक बार हल्की सी सिलाई लगा के, और इसको जो ये एक्स्ट्रा इसकी लंबाई है इसी के अंदर इसको कवर करेंगे हम। जैसे यहाँ डबल सिलाई कर देती हूँ मैं स्टार्टिंग में, और फिर जो प्लेट का वाला कपड़ा वो ज़्यादा है और चोली का एरिया छोटा है तो इसको हम इसी के अंदर कवर कर देंगे। ये देखिए ऐसे उंगली से इसको चुनट दबाते हुए देखो इसी में दबा देनी है बहुत सारी एक बार में ही चुनटे जो नीचे पड़ी हुई प्लेट्स।
यूँ करके थोड़ा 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 इसको खिसकाते हुए पूरी सिलाई लगा लेते हैं। हर बार इसकी प्लेट नीचे हल्की हल्की सिलाई लगानी है। इसमें प्लेट बहुत सारी दबा के फिर सिलाई लगाओ हल्की सी। फिर से जैसे प्लेट दबाई, ये मैंने फिर से प्लेट दबा दी है, फिर सिलाई लगा दूँगी। इसी तरह से हम इसके पूरे के ऊपर इसी प्रकार से इसमें दबा दबा कर सिलाई लगा लेते हैं। ये देखो, ये जो बचा हुआ है इसी के अंदर कवर करना है पूरा। ये देखो, हमारा इसी के अंदर अच्छे से कवर हो गया है। और जो बाहर किनारी है, किनारी के ऊपर हम बिना चुनट के किनारे के ऊपर किनारे को सील देंगे। ये देखिए किनारे के ऊपर किनारे को सेट करके इसको ही हम अच्छे से किनारे के ऊपर ही जोड़ देंगे। हम यहाँ से भी डबल सिलाई कर देते हैं ताकि लॉक हो जाएगी। ये मैंने यहाँ से डबल सिलाई कर दी है। जो बाहर छोटे छोटे धागे लगे हुए हैं, इसके लिए हम एक और सिलाई इसके बिल्कुल किनारे किनारे पे लगाएँगे। नीचे के कपड़े को बचाते हुए लगानी है सिलाई, कभी नीचे वाली प्लेट सिलाई में ना आ जाए। ये मैंने एक्स्ट्रा सिलाई भी लगा दी है। अब इसके ऊपर जो भी धागे बचे हैं, जो भी कटिंग है, उसको हम देखो ऐसे रिमूव करके अच्छे से इसको बिल्कुल फिनिश कर लेंगे अंदर से। इसकी फिनिशिंग तभी आएगी तब हम ये धागे एक्स्ट्रा जो भी है इनको कटिंग कर देंगे। ये देखिए, अब इसको पलट के देखो, हमारी ड्रेस बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए, तैयार है हमारी ड्रेस अब। बिल्कुल सिंपल सी ड्रेस हमारी तैयार है। कैसी लगी हमारी ड्रेस? राधे राधे फ्रेंड्स, राधे राधे।